कैसे हो मेरे भाई? तो आज है डे टू ज़ीरो सिक्स मेरे ब्रह्मचर्य जीवन का। तो आज जो हम बात करेंगे, ये हम करेंगे नो फैप वुमेन अट्रैक्शन को लेकर। जरा वीडियो का टाइटल पढ़ो। मैंने लिखा है no fap women attraction not brahmacharya women attraction क्योंकि ब्रह्मचर्य एक ऐसा बात है जहाँ पे आपको लड़कियों से दूर रहना पड़ता है, आपको किसी भी तरह का सेक्सुअल एक्टिविटी करना ही नहीं और अपनी एनर्जी को ट्रांसम्यूट करना है, ऊपर चढ़ाना है। पर जो वेस्टर्न साइकोलॉजी ने हमें ये वर्ड दिया है नो फैप, इसमें एक बेनिफिट ये लोग बताते हैं वुमेन अट्रैक्शन क्या ये सच है या फिर गलत है। देखो, ये बात तो हंड्रेड परसेंट सच है कि आपको नो फैप में वुमेन अट्रैक्शन मिलता है, और ये क्यों मिलता है इसका एक एग्जाम्पल से मैं आपको समझाता हूँ। लाइक एक फूल है ना, और फूल में अगर रस है तो फिर मधुमक्खी उसके आसपास घूमेगी, पर अगर वो फूल सूखा हुआ है तो कोई भी मधुमक्खी उसके पास नहीं आएगी। सेम यही चीज़ होती है आपके नो फैप में। जब आप नो फैप करते हो तो आप अपने सीमन को रिटेन कर रहे होते हो, ठीक है ना। आप अपने सीमन को कंट्रोल करके रखते हो अपनी बॉडी में, उसे इजैकुलेट नहीं होने देते हो। तो क्या रहता है, आपका जो फेस है वो ग्लो करता है, जिसकी वजह से लड़कियां आप पे अट्रैक्ट होती हैं, और ये बात तो सही है। लेकिन अगर आप वुमेन अट्रैक्शन में पड़ गए और आपने उसके संग कुछ गलत एक्टिविटी कर दी तो फिर भाई तुम्हारा ये जो तुम्हारा ग्लो है ये तुम्हारा चला जाएगा। फिर वुमेन अट्रैक्शन का फायदा क्या हुआ बताओ? अगर तुम्हारी पावर उस चीज़ से चली जा रही है तो तुम्हारा फायदा क्या हुआ वुमेन अट्रैक्शन को लेके नो फैप में? देखो, ब्रह्मचर्य इसीलिए एक प्योरिटी का बात है भाई। यहाँ पे किसी भी तरह की सेक्सुअल एक्टिविटी अलाउड ही नहीं है। एक्चुअली ब्रह्मचर्य में ना ये भी बोला गया है कि आपको लड़कियों से दूर रहना है। क्यों दूर रहना है? क्योंकि जब एक पॉजिटिव और नेगेटिव करंट मिलते हैं ना तो फिर एक स्पार्क पैदा होता है, ठीक है ना। और ये चीज़ जब एक मर्द और एक फीमेल मिलते हैं तो उनके बीच में भी अट्रैक्शन पावर आ जाती है। ये नेचर ने दी है भाई। तुम अगर एक दूसरे के साथ रहोगे तो वो अट्रैक्शन पावर तुम्हें खींच ही लेगी, वो लस्ट कभी ना कभी आ ही जाएगी वुमेन्स के साथ। इसलिए ब्रह्मचर्य में एकदम मना किया गया है वुमेन को लेके। अब क्यों ये कहा गया है, जरा इस चीज को समझना। नोफैप में जैसे तुम्हारे पास लड़कियां आई, तुम उनसे अट्रैक्ट हुए, तुमने कुछ गलत किया, तुम्हारी पावर चली गई। अब ब्रह्मचर्य में लड़कियां तो तुम्हारे पास खुद अट्रैक्ट होती हैं, पर तुम उन्हें निग्लेक्ट कर रहे होते हो, तुम उन्हें रिजेक्ट कर रहे होते हो, क्योंकि तुम जानते हो तुम्हारी पावर अगर तुम फिर से इस चीज पे गए तुम्हारी पावर चली जाएगी। इसीलिए ब्रह्मचर्य एक प्योरिटी का बात है, ये एक लाइफस्टाइल है। बल्कि अगर तुम नोफैप देखो, नोफैप कोई नाइन्टी डेज करता है, कोई वन वन ईयर तक कर लेता है, all right bro, it's all right. ये आप पे डिपेंड कर रहा है कि आप कितने स्ट्रॉन्ग हो अंदर से नो फैप करने के लिए। पर ब्रह्मचर्य एक लाइफस्टाइल है bro, it's not about thirty days, hundred days, two hundred days. आपको इसे एक लाइफस्टाइल बना के रख लेना है। तो जैसे हमारा वीडियो का टाइटल है नो फैप वुमेन अट्रैक्शन, तो अभी सिर्फ और सिर्फ वुमेन अट्रैक्शन पे बात करेंगे नो फैप वालों के लिए, क्योंकि नो फैप में एक बहुत बड़ा ही क्वेश्चन पुटअप होता रहता है कि भाई वुमेन अट्रैक्शन मुझे मिल रहा है, मेरी लाइफ चेंज हो चुकी है। पर उनसे पूछो जिनके पास वुमेन अट्रैक्ट हो चुकी है, जिन्होंने उन्हें अपनी गर्लफ्रेंड बना लिया है, क्या वो उसके छह महीने बाद या तीन महीने बाद वो खुश रहते हैं? एंड the answer is नहीं रहते हैं भाई। सिंपल आंसर is नहीं रहते हैं। अगर तुम्हारे पार्टनर के बीच कोई ऐसे फिजिकल इंटीमेशन नहीं है, जो लव है वो प्योर है, तो पॉसिबल है कि भाई तुम खुश रहो। लेकिन अगर तुम्हारा लव प्योर नहीं है, अगर किसी भी पार्टनर में ऐसी लस्टफुल डिजायर आई, फिर चाहे वो मैन हो फिर चाहे वो वुमेन हो, ठीक है ना, अगर किसी के मन में भी ऐसी लस्टफुल डिजायर आई और फिर तुम उन सारी चीजों में पड़ने लगते हो जो कि अच्छी नहीं है भाई। आपको पता है जो हमारा हिंदू धर्म था उसके उसमें शादी के बाद ही सेक्स के लिए अलाउड था, और वो भी सिर्फ और सिर्फ बेबी रिप्रोडक्शन के लिए। और यही रीजन था कि हमारा जो इंडिया था वो स्पिरिचुअल ग्रोथ में इतना ज्यादा आगे था। बल्कि अगर आप वेस्टर्न साइकोलॉजी को उठाओ तो वहाँ पे लोग ज्यादा स्पिरिचुअल इतने हाई नहीं रहते हैं जितने हम लोग हाई रहते हैं। हमारे इंडिया में जो पुराने लोग थे वो स्पिरिचुअलिटी में बहुत ज़्यादा आगे थे। जो हमारे जो वेद पुराण है, इनकी जो संरचना करी गई है, आप इनको अगर पढ़ोगे तो आपको पता चलेगा बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो एक्चुअली साइंस में अभी तक नहीं आई हैं, बट उन लोगों ने इस चीज़ को सर्च करके लिख दिया था कि ये चीज़ सही है और आज उस चीज़ पे साइंस रिसर्च करती है। It's not search करती है, वो रिसर्च करती है और उसे पता चलता है कि हाँ ये सारी चीज़ें सही हैं। वुमेन अट्रैक्शन यार तुम्हें मिलेगा तो ज़रूर, हंड्रेड परसेंट तुम्हें मिलेगा, पर तुम ये बताओ क्या तुम अपनी पावर्स इन चीज़ पे खर्च करना चाहते हो? अगर चाहते हो तो भाई तुम्हारे लिए बर्बादी के रास्ते खुले हुए हैं। चाहो जब तुम शादी कर लेते हो ना तो तुम्हारा वो एक परिवार हो जाता है, ठीक है, वो तुम्हारी एक फैमिली हो जाती है जिसके संग तुम्हें अपना सुख दुख बांट के चलना है, तुम्हें लाइफ टाइम उसके साथ रहना है। पर जब तुम गर्लफ्रेंड बनाते हो तो वो तुम्हारी फैमिली नहीं होती, ठीक है, वो तुम्हारे हर डिसीजन में बोलने के अधिकार नहीं होती, उसका ये हक नहीं होता है कि वो तुम्हें सही रास्ते या गलत रास्ते में डिफरेंस समझाए। मेन जो रीज़न होता है ना बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड बनने का, वो कहीं ना कहीं कुछ डिज़ायर्स होती हैं जो हम फुलफिल नहीं कर पाते हैं, उसको पाने के लिए हम बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड बनाते हैं। फिर चाहे वो कोई भी डिज़ायर हो, लाइक सेक्स की डिज़ायर हो, कुछ पैसों की डिज़ायर हो कि वो लड़की ज़्यादा खूबसूरत है तो मैं उससे जाके अट्रैक्ट हूँ, या फिर या फिर उस लड़के के पास ज़्यादा पैसा है तो मैं उस लड़के से अट्रैक्ट हूँ। तो एक वुमेन की जो थिंकिंग होती है ना, वो भी कहीं ना कहीं पैसे से रिलेटेड होती है। कोई भी लड़की ये नहीं चाहेगी कि उसके पास पैसे ना हो मुझे डेट पे ले जाने के, बट एक जो वाइफ होती है ना, उसे नॉलेज रहती है कि अपनी फैमिली को कैसे संभालना है। तो ये तुम्हारे ऊपर डिपेंड है कि तुम वुमेन अट्रैक्शन करके अपनी जो पावर्स हैं ये वेस्ट करना चाहते हो या फिर तुम ट्रांसम्यूट करना चाहते हो उस एनर्जी को। तुम किसी भी रूप में ट्रांसम्यूट कर सकते हो भाई। तुम अगर स्टडी में अपना अच्छा करना चाहते हो तो स्टडी में अपनी उस एनर्जी को लगाओ, देखो तुम स्टडी में टॉपर बन जाओगे भाई। ट्रस्ट मी, तुम स्टडी में अपने टॉपर बन जाओगे। बल्कि जो वो लोग हैं ना जो आज तुमसे ज़्यादा अच्छे टॉपर बन के बैठे हैं, तुम उनसे ज़्यादा टॉपर हो जाओगे, क्योंकि तुम्हारी जो ब्रेन की पावर है ना, जो कंसंट्रेशन है, जो तुम्हारा फोकस है, वो इतना स्ट्रांग हो जाएगा कि तुम कोई भी चीज़ पढ़ोगे तो कम चांसेस है कि तुम बहुत जल्दी वो चीज़ भूल जाओ। उसे हमेशा रिकॉल करते रहना, रिवाइज करते रहना, फिर देखो तुम कितने पावरफुल बन जाओगे। अगर तुम्हारा इंटरेस्ट जिम में है, तुम जिम में जाओ ना, अपनी बॉडी बनाओ, फिर देखो तुम्हारी बॉडी कितनी जल्दी गेन करती है। It's all about energy bro. तुम्हारे पास एनर्जी है, लड़कियां क्या, तुम्हारा लॉ ऑफ अट्रैक्शन भी अच्छा काम करेगा। तुम सिर्फ लड़कियां क्या अट्रैक्ट करोगे भाई, तुम नेचर को अपने पास अट्रैक्ट कर लोगे भाई। जो चीज़ तुम चाहोगे ना वो चीज़ तुम्हारे पास आने लगेगी। ये पावर है भाई एनर्जी की। तो तुम्हारी एनर्जी जितनी हाई होगी ना, तुम उतनी जल्दी उन चीज़ों को अट्रैक्ट करने लगोगे। अब मैं तुम्हें एक एग्जांपल देता हूँ मेरे मेरे इस चैनल को। जब मैंने ये चैनल स्टार्ट किया था ना, तो पहले तो मैंने व्लॉग के हिसाब से स्टार्ट किया, पर जब कुछ सब्सक्राइबर आए तो मैंने कहा यार काश मेरे चैनल पे एक अच्छी ग्रोथ हो जाए। और देखो लॉ ऑफ अट्रैक्शन काम कर गया भाई। अभी जस्ट पिछले ही वीक मेरे इस चैनल पे वन थाउजेंड से ज़्यादा सब्सक्राइबर ऐड हुए हैं, समझे। तो भाई लॉ ऑफ अट्रैक्शन, जो चीज़ तुम पाना चाहते हो और तुम्हारी एनर्जी उस लेवल पे है, तो वो चीज़ तुम ऑटोमेटिक अट्रैक्ट कर सकते हो भाई। ये पावर है लॉ ऑफ अट्रैक्शन की। और सोचो तुम वुमेन अट्रैक्शन पे गए, तुमने पाँच मिनट, तुमने दस मिनट, चलो मान लिया मैक्सिमम तुमने थर्टी मिनट तक एंजॉय किया, फिर उसके बाद क्या हुआ, तुम्हारी पावर पूरी ड्रेन आउट हो गई, तुम्हारे अंदर जो रस था ना, नेक्टर जो तुम्हारे अंदर था, तुम सूख गए। अब वो लड़की तुमसे अट्रैक्ट नहीं होगी भाई। तो क्या रहता है ना कि जब तुम्हारे पास वो पावर चली गई तो लड़कियां तुमसे अट्रैक्ट नहीं होंगी, तो फिर तुम्हारा वुमेन अट्रैक्शन या वुमेन के पास जाने का मतलब ही क्या बनता है? हाँ अगर तुम्हें बेबी प्रोड्यूस करना है तो तुम जाओ, लेकिन बेबी तुम कब प्रोड्यूस करोगे? आफ्टर मैरिज। तो उस मैरिज तक का वेट करो और ऐसा वेट करो कि जब तुम्हारे पास कोई लड़की आए तो वो हमेशा ये कह सके कि यार कि जो मेरा हस्बैंड है वो एक लेजेंड है। तुम्हारे पास इतना पैसा होना चाहिए ना कि वो कोई भी चीज़ मांगे तो तुम उसके सामने हाजिर कर सको। तो अभी तुम्हारी जो पावर्स हैं उसको ट्रांसम्यूट करो, किसी भी अपने गोल पे लगाओ, किसी भी अपने गोल पे लगाओ जिसमें तुम सक्सेसफुल बनना चाहते हो। वुमेन अट्रैक्शन अभी होगा, उससे बच के रहो। ऑलराइट, कोई भी क्वेश्चन आपका वुमेन अट्रैक्शन से रिलेटेड तो कमेंट में बता देना। और अभी जो ये निब्बा निब्बी का ट्रेंड चल रहा है ना, इससे बच के रहो। ये ट्रेंड तुम्हें कहीं नहीं पहुंचाएगा, बल्कि तुम्हें ऐसी खाई में गिरा देगा ना जहाँ से निकलना बहुत ही मुश्किल होता है। तुम अपनी लाइफ में कभी भी सक्सेस अचीव कर सकते हो, बस इतना ध्यान रखना, तुम्हें तुम्हारी एनर्जी को बढ़ाना है, तुम्हें उस हाई लेवल तक लेके जाना है कि तुम कोई भी चीज़ अपनी तरफ अट्रैक्ट कर सको। और देखो भाई, अट्रैक्शन पावर तो बढ़ती है जब तुम वीर रक्षा करते हो, पर इस पावर को संभालना मुश्किल हो जाता है, इसीलिए क्योंकि तुम्हें प्रॉपर नॉलेज नहीं है कि तुम्हें कैसे इन सारी चीज़ों से निकलना है। भाई एक बार तुम्हें नॉलेज आ जाएगी ना तो तुम अपनी सक्सेस को जल्दी अचीव कर सकते हो यार। ब्रह्मचर्य सिर्फ तुम्हारी एनर्जी को इतनी हाई कर देगा ना, तुम्हें हमेशा motivate, confidence, physical health, mental health इतनी अच्छी रखेगा ना कि तुम अपने गोल की तरफ इतनी जल्दी भागोगे ना, और बीच में ये जो रुकावटें आती है ना, लाइक तबीयत खराब हो गई, तुम्हारी मेंटल और फिजिकल हेल्थ बहुत अच्छी रहती है। तो आज के लिए बस इतना ही था। Love you, bye bye, take care, अपना ख्याल रखना।